कॉंग्रेस पार्टी ने उत्तर प्रदेश के उपचुनाओ गटबंधन में लड़ने के पहले ही अपने हतियार क्यों डाल दिये। क्या है इसकी इंसाइड स्टोरी। भी तीरात अखिलेश यादो से आखिर क्या बात हुई और उसके बाद कॉंग्रेस पार्टी ने चुनाओ न लड़ने का फैसला कर लिया। क्या होगा इंपक्ट हम ये समझेंगे। ये भी जानिए कि समाजवादी पार्टी के अब सभी नौ सीटों पर लड़ने और पीडिये के उनके फॉर्मूले के बाद बीजेपी ने जब अपनी लिस्ट जारी की है तो बीजेपी कैसे उस पीडिये को चलेंज करती हुई दिखाई दे रही है हम ये भी बताएंगे। तो ये दोनों खबरें आज का यूपी में नमस्कार मैं हूँ कुमार अभिशेक आप देखने यूपी तक हम हाजरे अपने न्यूज शो आज का यूपी ले करते हैं। जिहां तो बात होगी कॉंग्रेस पार्टी के उपचुनाओं में चुनाओं लड़ने के पहले ही हतियार डाल देने के। अमुमान ऐसा नहीं होता कि एक पार्टी जिसका इतना बड़ा आधार कभी रहा हो। जिस पार्टी ने पार्लेमेंट में काफी बहतर प्रदर्शन किया हो। उसने उपचुनाओं में आखिरी वक्त में ये कहकर पल्ला जाड़ लिया कि सभी सीटें अब इंडिया गठबंधन लड़ेगा और समाजवादी पार्टी के सिंबल पर लड़ा जाएगा। जी हाँ, ये बात हाला कि अखिलेशादों ने अपने ट्वीट में बताई कि सभी सीटें पर समाजवादी पार्टी के सिंबल पर इंडिया गठबंधन के उमिद्वार चुनाओ रहे हैं। लेकिन इसे कॉंग्रेस पार्टी का एक तरीके से इस उप्चुनाओं में हत्यार डालना माना जा रहा है। पिछले माहिने भर से ज़्यादा चल रहे सीटों के निगोशियेशन के बाद बिलकुल आखिर वक्त में कॉंग्रेस पार्टी ने ये कह दिया कि वो अब इस चुनाओं में नहीं जाए तो इसके पीछे की वज़ह क्या है। दरअसल कॉंग्रेस पार्टी को पहले जो सीटे आफर की गई थी, कॉंग्रेस पार्टी वो सीटे नहीं लड़ना चाहती थी। दो ऐसी सीटें दी जाएं जो कम से कम मुसलिम बहुल हो, कम से कम कॉंग्रेस पार्टी आने वाले वक्त में अपने उस वोट बैंक को कुछ बता सके, जता सके और उसमें से कुछ को जिता सके। कॉंग्रेस पार्टी शुरू से चाहती थी कि उसे कम से कम दो सीट मीरापूर और फूलपूर दी जाए तीसरी पसंद मजवां थी चौथी पसंद खैर और गाजियाबाद तो उसकी पसंद में थी ही नहीं बावजूद इसके उन्होंने पांच सीटों में उसका नाम रखा था अखिलेशाद उन्हें दो सीटें देने का ऐलान कर दिया लेकिन जब कॉंग्रेस पार्टी को लगा कि ये सीटें अगर वो लेती है तो इसमें हारने की गुंजाईश ही ज्यादा है या यूँ कहें उस सीट को जीतना लगभग नामों में किन था अन्य जैसे खैर की सीट समाज कॉंग्रेस पार्टी को जीतना और गाजियाबाद की सीट ये दोनों सीटें जीतना कॉंग्रेस के लिए लगभग उन्हें लगने लगा कि ये नामों किन है इसलिए धीरे धीरे यह perception बनने लगा कि क्यों न चुनाव ही न लड़ा जाए जिस तरीके से सपा ने हर्याना में चुनाव के पहले ही मना कर दिया था उसी तरीके से उत्तर प्रदेश को भी कॉंग्रेस पार्टी मना कर दे क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी ने जिन दो सीटों की मांग की थी जिस प समाजवादी राणा के परिवार को वो नहीं लडाती तो वो इमरान मसूद के जरिये वहाँ पर चुनाव लड़ने की ताक में थी समाजवादी पार्टी ने इसे पहले भाप लिया था और इसलिए समाजवादी पार्टी ने दो से तीन दिन पहले मीरापूर की सीट का एलान कर दिया समाजवादी पार्टी ने मुस्लिम चेहरा उतारा और दूसरी सीट जो की फूलपूर की थी वहां भी समाजवादी पार्टी ने मुस्लिम चेहरा उतार दिया कॉंग्रेस पार्टी अगर इन सीटों को लेती भी तो कॉंग्रेस पार्टी पर आरोप लगता कि वो समाजवादी पार्टी से मुस्लिम चेहरे को हटा कर अपना उमिद्वार लाना चाहती है और फूलपूर में तो यही दिखाई देने लगा था कॉंग्रेस पार्टी वहाँ पटेल लड़ाना चाहती थी और अखिलेश यादों ने अपने पूराने कैंडिडेट मुस्तफा सिद्धिकी को वहाँ पर उतार दिया था ऐसे में यह मेसेज जाता कि कॉंग्रेस पार्टी ने अपने कैंडिडेट के लिए वहाँ समाजवाधी पार्टी के मुस्लिम चेहरे को हटा दिया खैर ये सब ऐसी चर्चाएं हैं जो माना जा रहा है कि ये बज़ा है कि कॉंग्रेस पार्टी मन माफिक और मन मुताबिक सीटें न मिलने की वज़ा से उसने बैक ट्रैक कर लिया, उसने सीटें लड़ना ही छोड़ लेकिन कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर चुनाव नही पाएगी, 6 सीटें जीती है कॉंग्रेस पार्टी 2024 के चुनाव में, अच्छी खासी उत्साही थी, उसे लग रहा था कि समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर वो अच्छा उप चुनाव लड़ेगी, लेकिन समाजवादी पार्टी ने पहले ही अपने सभी पत्ते खोल दिय नेगोशियेशन का कोई मौका ही नहीं दिया, इसलिए कॉंग्रेस पार्टी को लगा कि यहाँ पर चुनाव लड़ने से बहतर है चुनाव छोड़ देना क्योंकि चुनाव लड़ना खत्रे से खाली दे और दूसरी जो सबसे बड़ी वजह कल रात को पार्टी ने तै किया वो ये कि प्रियंका गांधी चुकी वाइनाड से चुनाव लड़ रही है प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस की प्रभारी रही है पूरे उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी की एक बड़ी पहचान है और कार्यकरता उनसे जुड़े हो एसे में जबकि प्रियंका गांधी खुद वाइनार्ट से लड़ रही है और धेरो कार्यकरता और नेता उत्तरप्रदेश से वाइनार्ट जाएंगे प्रियंका गांधी को जिताने के लिए ऐसे में कॉंग्रेस पार्टी कम से कम फोकस हो करके एक सीट यानि प्रियंका को संसद में पहुँचाने की जुगत में रहेगी और उत्तरप्रदेश में उसका चुनाओ या तो पूरी तरीके से अखिलेश यादव के भरोसे रह जाएगा या फिर वो चुनाओ हार जाएगा अखिलेश यादव ने कल ओफर किया था रहुल गांधी को कि आप फूलपूर लड़ना चाहते हैं हम आपको फूलपूर की सीट देते हैं आप खैर लड़ना चाहते हैं हम आपको खैर की भी सीट देते हैं और आखिर में अगर आप गाजियाबाद भी लड़ना चाहेंगे तो गारिज्याबाद भी देंगे लेकिन कहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए अब देर हो चुकी गी कॉंग्रेस पार्टी ने पिछले कुछ दिनों में जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के साथ गटबंधन को लेकर खीचतान चली गटबंधन को लेकर सपा और इनके जो आपस की जो बाचीत थी वो पट्री पर नहीं आपाई इसके बाद कॉंग्रेस पार्टी ने भी मन बना लिया था कि वो चुनाओ नहीं लड़ेगी उसका फोकस वाइनाड होगा ऐसे में यह आप मान लीजे कि कॉंग्रेस पार्टी ने काफी कुछ सोच कर यह फैसला ले लिया तो अब समाजवादी पार्टी अकेले चुनाओ में आ रही है यह जरूर है कि यह कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस अभी एक साथ आएंगे लेकिन ये एक Face Saving Formula है Congress Party को इस चुनाओ से दूर रखा है और इस Face Saving Formula के तहट उसने इस चुनाओ को छोड़ दिया है हाला कि एक राजनेतिक पार्टी के लिए हार जीत को तोल करके चुनाओ को छोड़ देना कहीं से सियासी अकलमंदी नहीं कही जाएगी अब अगली खबर तो अब कैंडिडेट के ऐलान के साथ ही इंडिया गटबंधन और इंडिये के बीच की लड़ाई बिलकुल साफ साफ हो गई यानि कि आमने सामने की अब ये लड़ाई होगी ये तैय है अखिलेश यादों ने फिर से एक बार पूरा दाउं पीडिये पर लगाया है यानि कि उनके सभी नौ के नौ उमिद्वार पीडिये से हैं यानि कि पिछडे दलित या फिर अल्प संख्याट और इस बार इंडिये गटबंधन ने भी इस दाउं के उलड इस दाउं को पलटने की का खेल शुरू किया है इस बार पीजेपी ने जो अपनी साथ सीटों का एलान किया है और आरेलडी ने भी मीरापूर से पीडिये यानि कि पिछडी जाती से ही मिथलेश पाल को अपना उमिद्वार बनाया है यह एक पॉलिटिकल फैमिली है और पाल बिरादरी से आते हैं ओबीसी से आते हैं अखिलेश यादव ने एक नया प्रियोगी इस बार फिर किया अयोध्या की तर्जपर और घाजियाबाद से है जो कि BJP कभी हा रही नहीं है लगातार BJP जीतती रही है वहाँ पर समाजबादी पार्टी ने प्रियोग किया है और इस बार राज सिंग यादव को सिंग राज जाटव को उन्होंने अपना उमिद्वार बनाया है सिंह राज जाटव जी हाँ जाटव विरादरी से आते हैं और समाजवादी पार्टी का जो कैलकुलेशन है इस बार गाजयबाद के इस सीट के लिए मुस्लिम और जाटव कॉम्बिनेशन बनाने का है क्योंकि बीएसपी ने वहाँ से बिजनस कमिनिटी के यानि कि वैश्य समुदाय से अपने कैंडिडेट उता रहे हैं और बीजेपी ने वहाँ से ब्रामण उमिद्वार उता रहा है अगर आप कुनरकी की सीट देखें जो कि मुस्लिम बहुल सीट है और यहीं से बर्क जो विधायक थे इस बार जीत करके पर्लेमेंट पहुँचे हैं करीब 60% से ज्यादा मुसल्मान हैं वहाँ इस बार बीजेपी ने ठाकुर उतारा है एक ब्रामण और एक ठाकुर बाकी तमाम सीटों पर बीजेपी ने OBC चेहरों को उतार दिया है OBC और दलितों अगर आप देखें मजवा में तो मजवा में बीजेपी ने मौर्या विरादरी पर अपना दाउन लगाया है जबकि समाजवादी पार्टी के तरफ से वहाँ ज कुर्मी बिरादरी पर अपना दाउन लगाया है तो बीजेपी ने वहाँ से निशाद को उतारा है इसी तरीके से RLD के कोटे में गई जो सीट है वो सीट पाल बिरादरी को गई है अगर आप फूलपूर की सीट देखें तो बीजेपी ने फूलपूर में यहाँ पर कुर्म विरादरी यानि की पटेल विरादरी को अपना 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 उमिद्वार बनाया है तो पीडिये के काट के तौर पर इस बार एंडिये ने भी तकीवन पांच OBC एक दलित उतार दिये हैं और दो सवर्ण जिसमें से एक ठाकुर और ब्रामान है तो पीडिये बनाम बीजे के लिए छोड़ी गई जिन दो सीटों पर अपने कैंडिडेट्स का एलान किया है वो बड़ा रूचक है एक चारू केन है अभी हाल में यह तो चारू केन बीस पी में थी पिछला चुनाव बीस पी के चुनाव चिंद पर लड़ा था उन्होंने उनके साथ खासियत यह है क कि वो जाटव दलित विरादरी से आती है और उनकी शादी जाट विरादरी में हुए और खैर ऐसी सीट है जहां जाट बहुल सीट मानी जाती है यानि कि वहाँ पर बैलेंस करने की कोशिश की गई है जाटव और जाट के इस समीकरण को और अगर चारू केन की बात करें तो पिछली बार वो बसपा से जीती थी अभी हाल में ही उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी जॉइन की थी दिल्ली में और पूरी उम्मीद थी कि कॉंग्रेस पार्टी से वो उमिद्वार होगी लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने जब चुनाव लड़ने से मना कर दिया तो समाजवा कल रात को अखिलेशादों ने लिखा था कि इंडिया के इस गडवंधन में कॉंग्रेस के कैंडिडेट भी सिंबल पे लड़ेंगे समाजवादी पार्टी के तो यहां दिखाई दे रहा है लेकिन गाजियाबाद का जो प्रयोग है वो अनूठा है पहली बार गाजियाबाद सदर में तलित विरादरी को अखिलेश यादों ने मौका दिया है यह यह किसी ने दिया है क्योंकि यह शुद्ध रूप से ब्रामणों और वैश्यों की एक ऐसी सीट मानी जाती है जो बीजेपी की सबसे मजबूत सीटों है तो यह एक नया प्रयोग है कभी सपा जीती नह ही है लेकिन उसने कुछ नहीं तो कम से कम तलितों में और खासकर जाटों विरादरी में मेसेज देने के लिए उन्होंने यह सीट एक बार फिर दी आप याद करिए अजोध्या का वो चुनाओ जब 2024 में अधेश प्रसाद को अखिलेश यादों ने महां से चुनाओ लड़ाया था वो एक सामान नसीट थी वही यहां भी दिखाई देता है कि गाजियाबाद सदर एक सामान सीट है और अखिलेश यादों ने वहां फिर दलित और उसमें भी जाटों पर दाउन लगाया है तो BJP को ये कितना नुकसान करेगा ये तो कहना मुश्किल है लेकिन मायावती के लिए इसमें नुकसान दिखाई देता है अगर जाटवों ने एक बार फिर उस इलाके में समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पर भरोसा जताया तो मायावती के लिए मुश्किल हो सकती है तो ये चुनाओ बहुत सारी संभावनाओं को अपने में समेटे हुए है इसके बाद कि अब सपा कॉंग्रेस गटवन्धन ने सब कुछ साफ साफ कर दिया कि सिर्फ समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाओ होगा और सभी एक दूसरे की मदद करेंगे कॉंग्रेस चुनाओ नहीं लड़ेगी वहीं बीजेपी ने भी बहुत सोच समझ कर अपने कैंडिडेट उतार दिये ऐसे में अगराब नाम पिछडा करना संविधान को खत्रे में बता करके वोट लेना इस बार किसी भी गटवन्धन के लिखास करके इंडिया गटवन्धन के लिए मुश्किल होगा अब देखना ये है कि PDA और PDA के खिलाब BJP के इस OBC समय करन का क्या फल निकलता है इसका क्या नतिज़ा निकलता है लेकिन ये चुनाओ बेहत दिल्चस्प होगा इसमें कोई दोराय नहीं तो ये था आज का यूपी हम कल फीर हाजिर होंगे हमें दीजिये इजाज़त आप देखते रहिए यूपी तर